राज्य स्वास्थ्य समिति बिहार अंतर्गत सीएचओ यानी कि Community Health Officer भर्ती परीक्षा 2021 का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। तो इसके बारे में इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी दूंगा कि सीएचओ के लिए शैक्षणिक योग्यता क्या मांगी गई है, कब से कब तक ऑनलाइन आवेदन लिया जाएगा, आवेदन शुल्क क्या है, परीक्षा कब होगा, आयु सीमा क्या है, तो इसके बारे में इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी दूंगा। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन सेलेक्ट करके रखें ताकि जितनी भी वीडियो मैं अपने चैनल पर अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। ये है नोटिफिकेशन जो कि राज्य स्वास्थ्य समिति बिहार यानी कि स्टेट हेल्थ सोसाइटी बिहार से जारी किया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है detailed instructions, certificate in community health six month course for GNM BSc nursing under NHM, advertisement number दिया हुआ है जीरो छः दो हज़ार इक्कीस। अबाउट द कोर्स यहाँ पर दिया गया है, एलिजिबिलिटी यहाँ पर दिया गया है working regular staff nurse GNM या फिर BSc nursing under government of Bihar या फिर वर्किंग कंट्रेक्चुअल स्टाफ नर्स या जीएनएम अंडर एनएचएम या फिर गवर्नमेंट ऑफ बिहार या फिर फ्रेश जीएनएम या बीएससी नर्सिंग होना चाहिए। जनरल नर्स एंड मिडवाइफरी यानी कि GNM, bachelor of science in nursing किसी भी नर्सिंग स्कूल या फिर मान्यता प्राप्त संस्थान से, हेल्थ डिपार्टमेंट या फिर गवर्नमेंट ऑफ बिहार या फिर किसी भी स्टेट गवर्नमेंट से, नर्सिंग काउंसिल से रजिस्टर्ड होना चाहिए। कैंडिडेट के पास परमानेंट रजिस्ट्रेशन होना चाहिए इंडियन नर्सिंग काउंसिल या फिर बिहार नर्सेस रजिस्ट्रेशन काउंसिल में। मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शंस दिया हुआ है English, Hindi for teaching as well as assessment. Course duration दिया हुआ है सिक्स मंथ का होगा। एकेडमिक सेशन दिया हुआ है जुलाई 2021 and January 2022 session. Course objectives यहाँ पर दिया गया है तो आप इसको वीडियो को पॉज करके आसानी से पढ़ लेंगे। नीचे इवैल्यूएशन दिया हुआ है तो इसको भी आप आसानी से पढ़ लेंगे। क्राइटेरिया फॉर पासिंग दिया हुआ है, कम से कम पचास प्रतिशत अंक कैंडिडेट को लाना चाहिए। जॉब अपॉर्चुनिटी यहाँ पर दिया हुआ है Community Health Officer यानी कि सीएचओ। जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटीज यहाँ पर दिया गया है। नीचे सिलेक्शन ऑफ कैंडिडेट्स दिया हुआ है, इसको आप वीडियो को पॉज करके पढ़ लेंगे। नेम ऑफ द कोर्स यहाँ पर दिया हुआ है certificate in community health under national health mission और category wise total number of post यहाँ पर दिया गया है दो हज़ार एक सौ पोस्ट है। Maximum age as on first July twenty twenty one दिया हुआ है। बयालीस वर्ष अनरिजर्व ईडब्ल्यूएस के लिए, बीसी एमबीसी मेल फीमेल के लिए पैंतालीस वर्ष, अनरिजर्व फीमेल ईडब्ल्यूएस फीमेल के लिए पैंतालीस वर्ष, SC ST male and female के लिए सैंतालीस वर्ष। मिनिमम एज लिमिट यहाँ पर इक्कीस वर्ष दिया हुआ है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पर दिया हुआ है। इसेंशियल क्वालिफिकेशन होना चाहिए working regular staff nurse GNM BSc nursing under government of Bihar या फिर working contractual staff nurse GNM BSc nursing under NHM government of Bihar या फिर फ्रेश जीएनएम या बीएससी नर्सिंग होना चाहिए। नीचे नोट दिया गया है तो इसको भी आप वीडियो को पॉज करके पढ़ लेंगे। यहाँ पर ऑनलाइन आवेदन और फीस सबमिट करने के लिए ओपनिंग डेट सोलह जुलाई 2021 दिया हुआ है, यानी कि सोलह जुलाई 2021 से इसका ऑनलाइन आवेदन शुरू हो चुका है।
और ऑनलाइन आवेदन करने के लिए तथा फीस पेमेंट करने की अंतिम तिथि 29 जुलाई 2021 दिया हुआ है। एप्लीकेशन फीस यहाँ पर है पाँच सौ रुपये unreserved B C M B C W S candidate के लिए और S C S T Bihar domicile female and divine body candidates के लिए दो सौ पचास रुपये। नीचे बताया जा रहा है कि दस हज़ार पर मंथ कैंडिडेट को दिया जाएगा सिक्स मंथ तक स्टाइपेंड के रूप में। और यहाँ पर सी एच ओ के लिए अप्रोक्सीमेटली सैलरी दिया हुआ है पच्चीस हज़ार रुपये per month. Basic of indicators incentive maximum पंद्रह हज़ार पर मंथ यहाँ पर दिया जा रहा है। कट ऑफ डेट एक जुलाई दो हज़ार इक्कीस रखी गई है, यहाँ पर स्पष्ट रूप से बता दिया गया है। तो ये था जो स्टेट हेल्थ सोसाइटी बिहार के अंतर्गत सी एच ओ भर्ती परीक्षा 2021 का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है और इसका ऑनलाइन आवेदन शुरू हो चुका है। तो इसके बारे में मैंने आपको कंप्लीट जानकारी दे दिया। अगर इस वीडियो से रिलेटेड आपके मन में कोई भी प्रश्न या फिर कोई भी कंफ्यूजन है तो नीचे comment करके पूछ सकते हैं, इसका रिप्लाई जितना जल्दी संभव होगा आपको दे दिया जाएगा। आई होप कि ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन सेलेक्ट करके रखें ताकि जितनी भी वीडियो मैं अपने चैनल पर अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। Thanks for watching this video.